नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक नए video में। तो दोस्तों, मैं जो आपके लिए आज वीडियो लेकर आया हूँ यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन में आपको कौन सा Question Bank खरीदना है। तो दोस्तों, इस video में हम जो आज इस पर ही बात करने वाले हैं कि दोस्तों कौन सा Question Bank आपको ख़रीदना है, कौन सा Best रहेगा और किससे ज़्यादा नंबर के क्वेश्चन जो है पूछे जा सकते हैं और किसमें आपको सिंपल लैंग्वेज देखने को मिलेगी जिससे आप यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो दोस्तों आइए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो Like करिएगा और चैनल को subscribe भी कर दीजिएगा। और दोस्तों हमारे चैनल पर जो है कुछ सवाल पूछे जा रहे थे कि दोस्तों यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए हम कौन सा Question Bank लें। तो दोस्तों यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत सारी कंपनियां हैं जो आपको Question Bank जो है प्रोवाइड कराती हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि Question Bank के अंदर क्या होता है। तो दोस्तों Question Bank के अंदर यही होता है कि आपके जो चैप्टर होते हैं यानी जो आपकी एनसीईआरटी की बुक्स हैं उसके अंदर से आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस को पूछा जा सकता है बोर्ड एग्जामिनेशन में, वो आपको Question Bank के अंदर दिया होता है और साथ में ही उसके सॉल्यूशन यानी आंसर जो होता है वो भी दिया रहता है। तो दोस्तों सबसे पहले Question Bank में आपको वो क्वेश्चन ही दिए जाएंगे जो बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। और दोस्तों ये भी पूछा गया कि क्या हम Question Bank को पढ़कर 90% ला सकते हैं। तो दोस्तों ये बिल्कुल गलत है। दोस्तों अगर आप ये सोच रहे हैं कि Question Bank को पढ़कर हम 90% ला सकते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन में, तो दोस्तों ऐसा जब हो सकता है जब आप यूपी बोर्ड की जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं उसके आपको पूरे टॉपिक्स जो है क्लियर हों और उसके बाद अगर आप Question Bank को पढ़ रहे हैं तो दोस्तों Question Bank की इसलिए होता है कि आपके एक तरह से रिवीजन, जिस तरह आपका रिवीजन होता है रिवीजन के लिए ही Question Bank को बनाया जाता है। तो दोस्तों अगर आपने बुक्स को पूरा अच्छी तरह पढ़ रखा है फिर Question Bank को अगर आप पढ़ते हैं तो 90% आप आराम से ला सकते हैं। और दोस्तों ये भी पूछा गया कि 2021 सिलेबस के अनुसार kaun sa question bank Best रहेगा। तो दोस्तों Question Bank जो है सभी सेम होते हैं, किसी Question Bank में कुछ सिंपल लैंग्वेज होती है, किसी में कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है कि दोनों में सेम ही, मतलब Question Bank दोनों लगभग सेम ही होते हैं। और दोस्तों ये भी पूछा गया कि कोविड नाइन्टीन के कारण क्या सिलेबस कम हुआ है। तो दोस्तों कोविड नाइन्टीन के कारण जो है सिलेबस जो है थोड़ा आपका कम हुआ है, यानी आपसे जो पहले सिलेबस पूछा जाता था और अब दोस्तों इस समय जो है गवर्नमेंट ने थोड़ा सिलेबस को कम कर दिया है, जिससे आपको और भी आसानी होगी बोर्ड एग्जामिनेशन देने में।
और दोस्तों ये भी पूछा गया कि ज़्यादा क्वेश्चन जो है कौन से Question Bank से पूछे जाते हैं। तो ज़्यादा Question Bank वाले दोस्तों ये बिल्कुल सही बात है कि दोस्तों कौन से Question Bank से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हम ये Question Bank को ख़रीदें। तो दोस्तों Question Bank सिर्फ आपको क्वेश्चन बताने को ही होता है कि इस इस टाइप से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन जो है आपको घुमा फिरा के भी वही क्वेश्चन को पूछ सकता है। तो दोस्तों इसमें आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें कि कौन से Question Bank से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप सिर्फ टॉपिक्स को पढ़ें और टॉपिक्स के डाउट्स को क्लियर करें और Question Bank में आपको सिर्फ यही मिलता है। और दोस्तों Question Bank लेते समय आपको कौन सी बातें ध्यान रखनी है, तो दोस्तों Question Bank लेते समय आपको जिस ईयर में आप पढ़ रहे हैं उसी ईयर का Question Bank लीजिए, पुराने Question Bank पर विश्वास मत कीजिए। और दोस्तों Question Bank लेते समय ये डिसाइड कर लीजिए कि आपको Question Bank किस सब्जेक्ट का कौन सी कंपनी का लेना है, Vidya का लेना है, Avtar का लेना है या मास्टरमाइंड का लेना है। और दोस्तों या तो आप शॉप पर जाकर ये भी तीनों Question Bank को सामने रखकर भी देख सकते हैं कि किसकी लैंग्वेज आसान है और कौन से Question Bank से आपको पढ़ने में ज़्यादा आसानी हो सकती है। और दोस्तों ये कौन सा, मैं आपको अब ये अपनी तरफ से राय देने वाला हूँ कि आपको kaun sa question bank जो है किस सब्जेक्ट का लेना है। तो दोस्तों हिंदी और इंग्लिश का जो Question Bank आप Vidya question bank जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों क्यों सेलेक्ट कर सकते हैं, मेरा एक क्यों मोटिव है, क्योंकि दोस्तों हिंदी और इंग्लिश में जो है Vidya question bank वालों ने जो है थोड़ा अच्छा डिस्क्राइब किया हुआ है, यानी अच्छी तरह से इसमें बताया गया है। हिंदी और इंग्लिश में जो दोस्तों बहुत सारे जो है प्रश्न होते हैं वो Vidya question bank में ज़्यादा से ज़्यादा दिए गए हैं और Avtar question bank में थोड़े कम प्रश्न दिए गए हैं। और दोस्तों और अदर जो आपके सब्जेक्ट हैं उसका आप Avtar यानी अरिहंत वाला Question Bank जो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आपका जब चैप्टर स्टार्ट होता है तो Avtar question bank ने जो है उसमें शुरू में कुछ सारांश, यानी सारांश के अंदर दोस्तों ये आता है कि आपके चैप्टर के अंदर इसमें क्या-क्या टॉपिक्स हैं, क्या-क्या डेफिनेशन है, वो आपको शुरू में ही Avtar वाले Question Bank में बता दी जाती है और ऐसा Vidya question bank में कुछ नहीं बताया जाता। और दोस्तों दोनों ही Question Bank में आपको अति लघु, दीर्घ और लघु उत्तरीय प्रश्न जो है दिए होते हैं कि ये ये प्रश्न इतने नंबर्स के आपसे पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों मेरी राय यही है कि आप हिंदी और इंग्लिश के Question Bank जो है Vidya को सेलेक्ट करें और आपकी मर्जी।
और दोस्तों आपको ये Question Bank कहाँ से ख़रीदना है, यानी कहाँ पे आपको Question Bank इस टाइम अवेलेबल है। तो दोस्तों ये Question Bank जो है आप जाके अपने नियर बाय बुक स्टोर से भी ख़रीद सकते हैं। अगर वहाँ पर अवेलेबल नहीं है तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो Question Bank को मंगाएं। और दोस्तों अगर वो नहीं मंगाते हैं तो आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं Vidya question bank की वेबसाइट पर जाकर या Avtar Question Bank की वेबसाइट पर जाकर। और दोस्तों तीसरा जो है आप अमेज़ोन से भी बाय कर सकते हैं ऑनलाइन, लेकिन दोस्तों उसमें आपको ऑनलाइन पैड और कैश ऑन पैड का ऑप्शन आएगा, वो आपको ऑनलाइन पेमेंट करनी पड़ेगी। और दोस्तों इसके प्राइस क्या है, Avtar Question Bank की जो स्टार्टिंग है एट्टी फाइव रुपीज़ से स्टार्टिंग है, लेकिन अगर आपको नियर बाय बुक स्टोर पर मिलता है तो वहाँ पर आपको ये सिक्सटी से सेवेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा। और Vidya question bank जो है नाइन्टी एट रुपीज़ के आसपास इसका प्राइस है और आपको ये सेवेंटी से एट्टी रुपीज़ में आपके नियर बाय स्टोर में अवेलेबल होगा। अगर आप ऑनलाइन मंगाते हैं तो आपको ये रेट में दोस्तों थोड़ी दस बीस रुपये का डिफरेंस आएगा। तो दोस्तों इससे दस बीस रुपये के लिए कोई Question Bank जो आपको पसंद आता है वही Question Bank खरीदिए। Avtar अगर आपको अच्छा लगता है तो वो खरीदिए, अगर आपको Vidya अच्छा लगता है तो Vidya खरीदिए। और दोस्तों एक और Question Bank है मास्टरमाइंड Question Bank, वो भी थोड़ा अच्छा होता है। तो दोस्तों अगर आप उसके बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका वीडियो भी बना दूंगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर कर बताइए, और ये भी बताइए कि आप kaun sa question bank खरीदने जा रहे हैं और किस सब्जेक्ट का। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को Like करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को share करें।